नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि और मंगलवार का दिन है। पंचमी तिथि आज शाम पाँच बजकर उनतीस मिनट तक रहेगी। आज शाम चार बजकर अड़तालीस मिनट तक व्याघात योग रहेगा। साथ ही आज रात ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट तक आश्लेषा नक्षत्र रहेगा। इसके अलावा आज श्रुति पंचमी मनाई जाएगी। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और samudrik shatra की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 15 जून की सुबह पाँच बजकर दस मिनट से देर रात दो बजकर तैंतीस टू थर्टी थ्री तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज ये योग सुबह पाँच बजकर दस मिनट पर शुरू हो चुका है और रात ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 14 जून की सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट से दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 13 जून की सुबह पाँच बजकर चौंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 14 जून की सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट से दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट तक और एक बार फिर शाम चार बजकर अट्ठावन मिनट से रात ग्यारह बजकर तीन मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 14 जून की दोपहर पहले ग्यारह बजकर अट्ठारह मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर नौ मिनट तक और एक बार फिर शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से रात ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा।
सीजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 13 जून की सुबह पाँच बजकर चौंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक और एक बार फिर दोपहर दो बजकर तैंतालीस मिनट से रात नौ बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 23 जून की शाम पाँच बजकर चार मिनट से रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट तक और एक बार फिर रात दस बजकर अट्ठाईस मिनट से रात दस बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 16 जून की सुबह सात बजकर सैंतीस मिनट से दोपहर दो बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट पर अशुभ समय रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन कर्क, सिंह, धनु और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा दोपहर बाद तीन बजकर उनचास मिनट से शाम पाँच बजकर चौंतीस मिनट तक। मुंबई दोपहर बाद तीन बजकर छप्पन मिनट से शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट तक। चंडीगढ़ दोपहर बाद तीन बजकर तिरपन मिनट से शाम पाँच बजकर उनतालीस मिनट तक। लखनऊ दोपहर बाद तीन बजकर बत्तीस मिनट से शाम पाँच बजकर सोलह मिनट तक। भोपाल दोपहर बाद तीन बजकर बयालीस मिनट से शाम पाँच बजकर चौबीस मिनट तक। कोलकाता दोपहर दो बजकर अट्ठावन मिनट से शाम चार बजकर उनतालीस मिनट तक। अहमदाबाद शाम चार बजकर एक मिनट से शाम पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज दोपहर बाद तीन बजकर इक्कीस मिनट से शाम चार बजकर अट्ठावन मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है उत्तर पूर्व। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज आपका दिन मिला जुला रहेगा। आज आपको अपने खर्चे पर नियंत्रण रखना चाहिए। किसी भी फैसले में जल्दबाजी करने से आपको बचना चाहिए। इस राशि के जो लोग लेखक हैं उनकी किसी कविता को ज़्यादा से ज़्यादा लोग पसंद करेंगे। आपको किसी संस्था के द्वारा सम्मानित भी किया जा सकता है। आज हम माता-पिता का आशीर्वाद आपको मंजिल तक पहुंचाने में मदद करेगा। आपको किसी काम से दोस्तों से सहायता मिलेगी।
बच्चे आपसे कोई बात शेयर कर सकते हैं, आपको उनकी बात ध्यान से सुननी चाहिए। आज आपका स्वास्थ्य अच्छा बना रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है सेवन। वृष राशि वालों, आज आपका दिन खुशियों से भरा रहेगा। आज आप परिवार वालों के साथ टाइम स्पेंड करेंगे। घर का वातावरण खुशनुमा बना रहेगा। इस राशि के स्टूडेंट्स को ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। आज आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी बनी रहेगी। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने की प्लानिंग करेंगे। आप किसी काम को नए सिरे से शुरू करने के बारे में विचार कर सकते हैं। आज आप अपनी दिनचर्या में बदलाव करेंगे। आज आपके कार्य समय से पूरे होते चले जाएंगे। लवमेट आज अपने रिश्ते को और मजबूत बनाने के लिए फोन पर चर्चा करेंगे। आज आप किसी विशेष पूजा का हिस्सा बन सकते हैं। लंबे समय से फंसा हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है चार। मिथुन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए शानदार रहेगा। आज आप कार्यस्थल पर कुछ बदलाव कर सकते हैं, इससे आपको फायदा होगा। आज आपका रुझान आध्यात्म की तरफ हो सकता है। परिवार में सब कुछ अच्छा बना रहेगा। दोस्तों के साथ कहीं घूमने की प्लानिंग करेंगे। कार्यक्षेत्र में आपको बढ़ोतरी के नए अवसर प्राप्त होंगे। आप कोई भी अवसर हाथ से न जाने दें। आपके काम में सफलता मिलेगी। जो लोग स्वास्थ्य सेवाओं से जुड़े हैं उनके लिए आज का दिन उत्तम रहेगा। आपको मनचाही जगह पर ट्रांसफर का ऑफर मिल सकता है। आज आपकी रुचि सामाजिक कार्यों में रहेगी। आप किसी संस्था से भी जुड़ेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डन और लकी नंबर है सिक्स। कर्क राशि वालों, आज का दिन आपके लिए उमंग से भरा रहेगा। आज आपका कोई नज़दीकी मित्र आपसे मिलने आ सकता है। आप उनसे कोई अपनी कोई निजी बातें शेयर कर सकते हैं। इससे आपके मन की उलझन थोड़ी कम होगी। परिवार की उलझनों को सुलझाने में आज किसी रिश्तेदार की मदद मिल सकती है। छात्रों के लिए दिन ठीक है। छात्रों की पढ़ाई में आ रही समस्याएं किसी की मदद से दूर हो सकती हैं। आपको नतीजों की ज़्यादा फिक्र न करके अपने काम पर ध्यान देने की ज़रूरत है। बड़े बुजुर्ग आपको कोई ख़ास सलाह दे सकते हैं जो आगे चलकर आपके बहुत ही काम आएगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है दो। सिंह राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। आज आप जो भी काम हाथ में लेंगे वो पूरा हो जाएगा। साथ ही अन्य कामों की गति बनी रहेगी। आप खुद को रिलैक्स फील करेंगे। इस राशि के जो लोग अविवाहित हैं उनके विवाह की बात फाइनल हो जाएगी। घर का माहौल बेहतर बना रहेगा। काम के मामले में कुछ लोग आपसे सलाह मांग सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं और किसी विषय के लिए ट्यूशन क्लासेज लेना चाहते हैं तो आज से शुरू कर सकते हैं। व्यापार में अचानक धन लाभ होगा। आज ऑफिस के किसी मीटिंग में आपको जाना पड़ेगा। अपनी बात सबको समझाने में सफल होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार।
कन्या राशि वालों, आज का दिन आपके लिए लाभदायक रहेगा। आज लोग आपकी बातों पर पूरा ध्यान देंगे। यात्रा की योजना बन सकती है। पैसों की कुछ उलझी हुई स्थितियों का समाधान आज निकल आएगा। रोजमर्रा के काम पूरे हो सकते हैं। आज आपके आसपास के लोग आपके व्यवहार की तारीफ करेंगे। आज आप कोई महत्वपूर्ण काम समय से पहले निपटा लेंगे। सीनियर्स आपके काम की तारीफ करेंगे। आज आप अपनी बात दूसरों को समझाने में बहुत हद तक सफल होंगे। शाम को जीवन साथी के साथ आनंददायक समय बीतेगा। घरेलू कार्यों को पूरा करने के लिए प्लानिंग बनाएंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है पाँच। तुला राशि वालों, आज का दिन बदलाव से भरा रहेगा। आज का दिन जीवन में अहम मोड़ लाएगा। आपको अपने करियर का कोई बड़ा फैसला लेना पड़ सकता है। ध्यान रहे, जो भी करें सोच समझ कर करें। अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो अचानक आपको किसी काम के लिए बाहर भेजा जा सकता है। काम की वजह से आप परिवार को पूरा समय नहीं दे पाएंगे, लेकिन परिवार का साथ बना रहेगा। आपको अपना काम समय पर पूरा करने की कोशिश करनी चाहिए। किसी नए बिजनेस की शुरुआत के लिए पैसा उधार लेना पड़ सकता है। छात्रों को आज का दिन अच्छा रहने वाला है। बेहतर अंक प्राप्त होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है नाइन। वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन जीवन में किसी नई खुशी का संकेत लाएगा। आपका जीवन साथी आपको कोई बड़ी खुशखबरी देंगे। परिवार के बाकी लोग भी काफ़ी खुश नजर आएंगे। रिश्तों और काम के बीच तालमेल बना रहेगा। आर्थिक रूप से आप स्ट्रांग रहेंगे। इस राशि के इंजीनियर्स को आज कोई बड़ा फायदा होगा और मैनेजर पोस्ट के लोग अपने काम को अच्छे से संभालेंगे। बच्चों के साथ शॉपिंग करने मॉल जा सकते हैं, उन्हें काफ़ी अच्छा लगेगा। आज आपके व्यापार की गति बढ़ेगी। इनकम बढ़ाने के मौके भी मिलेंगे। आईआईटी या किसी भी टेक्निकल परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों को आज गुरुजनों का विशेष सहयोग मिलेगा। आप किसी अच्छे संस्थान में दाखिला भी प्राप्त कर सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है आठ। धनु राशि वालों, आज का दिन आपके लिए फेवरेबल रहेगा। आज ऑफिस में आपको सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा। आपका काम समय पर पूरा होगा। आपके सकारात्मक विचार किसी व्यक्ति को प्रभावित कर सकते हैं। आपकी मदद दूसरों के लिए फायदेमंद रहेगी। स्टूडेंट्स पढ़ाई को लेकर कुछ बदलाव कर सकते हैं। अपने कठिन विषयों को समझने के लिए किसी की मदद लेंगे। घर के किसी काम में जीवन साथी की मदद मिलेगी। आज किसी प्रोजेक्ट को पूरा करने में अनुभवी व्यक्ति का साथ मिलेगा, जिससे आपका प्रोजेक्ट समय रहते पूरा हो जाएगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है सिक्स।
मकर राशि वालों, आज आपका दिन खुशहाल रहेगा। ऑफिस में किसी सहकर्मी से आपको मदद मिलेगी, जिससे काम करने में आसानी होगी। किसी काम में माता-पिता की सलाह फायदेमंद साबित होगी। जीवन साथी के साथ किसी रेस्टोरेंट में डिनर करने का प्लान बनाएंगे, इससे आपका रिश्ता और मजबूत बनेगा। इस राशि के स्पोर्ट्स से जुड़े लोग किसी नई एक्टिविटी में भाग ले सकते हैं। आज आप अपने करियर के बारे में सोच विचार करेंगे। आपकी धन संपत्ति में बढ़ोतरी होने की संभावना है। सेहत के मामले में आप खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे। जो लोग होटल या रेस्टोरेंट जैसे बिजनेस से जुड़े हैं, उनके लिए दिन पहले से बेहतर रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है 9। कुंभ राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बेहतर रहेगा। आज ऑफिस में आपको कोई ऐसा काम दिया जाएगा जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे। आज आपसे किसी मामले में एक्सपर्ट के तौर पर सलाह ली जा सकती है। आपका वैवाहिक जीवन बेहतर बना रहेगा। आज आप अपनों की मदद के लिए तैयार रहेंगे। इस राशि के बिजनेसमैन को काम में कुछ नए अनुभव मिलेंगे। काम भी बेहतर ढंग से चलेगा। बच्चे पार्क में अपने दोस्तों के साथ खेलने जा सकते हैं। इनकम के नए स्रोत आपको प्राप्त होंगे। जो लोग अपने बिजनेस को शिफ्ट करना चाहते हैं या कोई दूसरी ब्रांच खोलना चाहते हैं, वो आज इसकी प्लानिंग कर सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है 8। मीन राशि वालों, आज का दिन यात्रा में बीत सकता है। ये यात्रा ऑफिस के किसी काम से रिलेटेड हो सकती है। आज आप कुछ मस्ती के मूड में रहेंगे, इससे आपका मन खुश रहेगा। इस राशि के बच्चे किसी ड्राइंग कंपटीशन में भाग ले सकते हैं। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात होने की संभावना है। रोजमर्रा की जिंदगी में कुछ नयापन आ सकता है। घर के ज़्यादातर कार्य पूरा करने में सफल होंगे। छात्रों को आज का दिन सफलता दिलाने वाला साबित होगा। घर वाले आपके व्यवहार से प्रसन्न रहेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है नेवी ब्लू और लकी नंबर है 2। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज किसी ज़रूरतमंद को मिठाई दें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज एक दूसरे को परफ्यूम गिफ्ट करें तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक 1 वालों आज अपना रुका हुआ काम पूरा करने में सफल रहेंगे। घर का माहौल अच्छा रहेगा। मूलांक 2, राजनीति से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। आपको किसी बड़े काम की जिम्मेदारी मिल सकती है। मूलांक 3, अगर आप घर के लिए कोई सामान खरीदना चाहते हैं तो आज का दिन अच्छा रहेगा। मूलांक 4, बिल्डर्स को किसी प्रॉपर्टी से मुनाफा होने के योग हैं।
आपके साथ कोई नया पार्टनर जुड़ेगा। मूलांक पाँच, स्वास्थ्य के लिहाज से आज आपका दिन उत्तम रहेगा। किसी जरूरतमंद को भोजन कराएंगे। मूलांक छः, आज जीवन साथी को कुछ अच्छा सा गिफ्ट कर सकते हैं जिससे आपके जीवन में मधुरता बढ़ेगी। मूलांक सात, आज स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा रहेगा। परीक्षा में आपकी मेहनत का अच्छा परिणाम मिलेगा। मूलांक आठ, आज किसी धार्मिक काम में मदद करेंगे जिससे आपके कारोबार में फायदा होगा। मूलांक नौ, आज आपकी सेहत अच्छी रहने वाली है जिससे आप खुद को तंदुरुस्त महसूस करेंगे। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे दो हंसों के जोड़े के बारे में। हंसों के जोड़े को प्रेम का प्रतीक माना जाता है, इसलिए आपस में प्रेम करते हुए दो हंसों के जोड़े की तस्वीर बेडरूम में लगाना अच्छा होता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि आपके घर में झगड़े होना आम बात है, यानी आपकी किसी न किसी बात पर घर में अपनी पत्नी से या अपने पति से अक्सर बहस होती रहती है, तो अपने घर के शयन कक्ष की उत्तर दिशा की दीवार पर दो हंसों के जोड़े की तस्वीर लगाएं। दो हंसों के अलावा आप दो सारस के जोड़े की तस्वीर भी लगा सकते हैं, लेकिन तस्वीर की जगह अगर मूर्ति मिल जाए तो और भी अच्छा होगा, इससे अधिक लाभ होगा। इससे आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा आएगी और ऐसा करने से आपके और आपके जीवन साथी के बीच तालमेल बेहतर होगा और घर का माहौल शांतिपूर्ण रहेगा। साथ ही आपका दाम्पत्य जीवन भी सुख से बीतेगा। वास्तुशास्त्र में थी चर्चा शयन कक्ष में दो हंसों के जोड़े को लगाने के बारे में। उम्मीद है कि आप भी इस वास्तु टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि और मंगलवार का दिन है। पंचमी तिथि आज शाम पाँच बजकर उनतीस मिनट तक रहेगी। आज शाम चार बजकर अड़तालीस मिनट तक व्याघात योग रहेगा। ये योग शुभ कार्य के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। यदि व्यक्ति इस योग में किसी का भला करने जाए तो भी उसे अच्छा नहीं समझा जाता है। साथ ही आज रात ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट तक आश्लेखा नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित सत्ताईस नक्षत्रों की श्रेणी में आश्लेखा नवा नक्षत्र है। इसका अर्थ होता है आलिंगन। इसी के अनुसार कुंडली मारकर बैठे हुए सांप को आश्लेखा नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह माना जाता है और नाग देवताओं को आश्लेखा नक्षत्र के अधिपति देवता माना जाता है। साथ ही आश्लेखा नक्षत्र की राशि कर्क है, वहीं इस नक्षत्र के स्वामी बुध हैं और बुध का संबंध हमारे बिजनेस, हमारी वाणी आदि से है।
वनस्पतियों में आश्लेखा नक्षत्र का संबंध नागकेसर के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म आश्लेखा नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को आश्लेखा नक्षत्र के दौरान नागकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए। साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान नागकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्तियों या लकड़ी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंचाएँ। ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही आपके सुख सौभाग्य में वृद्धि भी होगी। इसके अलावा आज जैनियों की श्रुति पंचमी है। श्रुति का शाब्दिक अर्थ है सुना हुआ, बीन हर्ड। जैन समाज में इस दिन का विशेष महत्व है। कहते हैं इसी दिन पहली बार जैन धर्म का ग्रंथ लिखा गया था। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले व्याघात योग, आश्लेखा नक्षत्र और श्रुति पंचमी की। और अब बात करते हैं आज किए जाने वाले विशेष उपायों की। अगर आप अपने दाम्पत्य जीवन में प्यार बढ़ाना चाहते हैं और जिंदगी में अपने हमसफर का साथ हमेशा बनाए रखना चाहते हैं, तो आज के दिन नागकेसर का एक फूल लेकर आएं। आप चाहें तो ताज़ा फूल लेकर आएं या फिर पंसारी की दुकान से भी आप नागकेसर का फूल ला सकते हैं। अब उस फूल पर एक बूंद शहद लगाएं। इसके बाद उस नागकेसर के फूल को माता दुर्गा को अर्पित कर दें और देवी माँ से अपने दाम्पत्य जीवन में प्यार बढ़ाने के लिए और अपने हमसफ़र का साथ बनाए रखने के लिए प्रार्थना करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके दाम्पत्य जीवन में प्यार बढ़ेगा और ज़िंदगी में हमसफ़र का साथ हमेशा बना रहेगा। अगर आप अपने जीवन में सुख समृद्धि बनाए रखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आज के दिन नागकेसर के पेड़ को प्रणाम करना चाहिए और उसकी विधि पूर्वक पूजा करनी चाहिए। अगर आपको नागकेसर का पेड़ न मिले तो पंसारी की दुकान से नागकेसर की सूखी लकड़ी का एक टुकड़ा या एक सूखा फूल लेकर उसे प्रणाम करें और आज पूरा दिन उसे अपने पास रखें। अगले दिन सुबह उठकर स्नान आदि के बाद उस लकड़ी के टुकड़े या फूल को किसी बहते जल के स्रोत में प्रवाहित कर दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन में सुख समृद्धि बनी रहेगी। अगर आपके ऑफिस में पैसों को लेकर परिस्थितियां कुछ ठीक नहीं चल रही हैं तो उन परिस्थितियों को ठीक करने के लिए आज के दिन आप पंसारी की दुकान से एक नागकेसर का फूल लेकर आएं और आज के दिन उसे अपने मंदिर में स्थापित करें। अब उसकी विधि पूर्वक रोली चावल आदि से पूजा करें। पूजा के बाद आज पूरा दिन उस फूल को मंदिर में ही रखा रहने दें। अगले दिन सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर उस फूल को वहां से उठा लें और अपने ऑफिस के कैश बॉक्स में रख दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके ऑफिस में पैसों को लेकर चल रही खराब परिस्थितियां जल्द ही ठीक होंगी।
अगर आपकी संतान अपना खुद का कोई बिजनेस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनेस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसमें बिजनेस की इतनी समझ नहीं है, तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलप करने के लिए आज के दिन आपको साफ शुद्ध मिट्टी लेनी चाहिए। अब उस मिट्टी को पानी की सहायता से गाढ़ा करके उसे 27 छोटी-छोटी गोलियां बनाइए और उन्हें अच्छे से सुखा लें। अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिनों तक एक-एक करके अपनी संतान के हाथों से घर के मंदिर में ही रखवाएं और बाद में जब मौका मिले उन गोलियों को किसी मंदिर या पेड़ के पास रख दें। अगर आप पारिवारिक रिश्तों में मिठास बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको हनुमान जी को शहद का भोग लगाना चाहिए और इस मंत्र का जप करना चाहिए, ओम हंग हनुमते नमः, ओम हंग हनुमते नमः। आज के दिन इस मंत्र का 11 बार जप करने से आपके पारिवारिक रिश्तों में मिठास बनी रहेगी। अगर आप अपने बच्चे के विवेक को जागृत रखना चाहते हैं तो आज के दिन स्नान आदि के बाद अपने बच्चे के साथ हनुमान मंदिर जाएं और वहां जाकर हनुमान जी के आगे दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करें। फिर भगवान के बाएं पैर से सिंदूर लेकर अपने बच्चे के माथे पर लगाएं, घर वापस आ जाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपके बच्चे का विवेक हमेशा जागृत रहेगा। अगर आपको हर वक्त किसी न किसी चीज़ का भय बना रहता है तो आज के दिन हनुमान जी की तस्वीर या मूर्ति के आगे आसन बिछाकर बैठ जाएं। अब अपने सामने एक लाल रंग का कपड़ा बिछाएं और उस पर थोड़ी सी मसूर की दाल रखें। इसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें। पाठ करने के बाद उस कपड़े पर रखी दाल को मंदिर में दे दें और उस लाल कपड़े को अपने पास रख लें। आज के दिन ये उपाय करने से आपको किसी चीज़ का भय नहीं रहेगा। अगर आप अपने जीवन की गति को यूं ही सुगम तरीके से आगे बढ़ते हुए देखना चाहते हैं तो आज के दिन फूलों सहित नाग केसर के पेड़ की एक फ़ोटो घर में लाएं और उसे अपने घर की पूर्व दिशा में ऐसी जगह पर लगाइए जहां बाहर आते जाते समय वो आपकी नज़र में पड़ जाए। अगर आपको बाजार में ऐसी फ़ोटो न मिले तो इंटरनेट से सुंदर सी फ़ोटो डाउनलोड करके उसका प्रिंट निकलवा कर अपने घर की पूर्व दिशा में लगा लीजिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन की गति को यूं ही सुगम तरीके से जीवन की गति आगे बढ़ती रहेगी। अगर आप अपने काम में बहुत अधिक मेहनत करते हैं और आपकी आमदनी भी अच्छी होती है, लेकिन आपकी मेहनत और आमदनी के अनुसार आपकी बचत नहीं है, आपके हाथ से आए दिन कुछ न कुछ खर्चा हो जाता है, तो ऐसी स्थिति से बाहर निकलने के लिए आज के दिन एक नागकेसर का फूल लीजिए। अगर ताज़ा फूल मिल जाए तो अच्छा है, वरना पंसारी की दुकान से नागकेसर का एक सूखा फूल लाकर उसे लाल कपड़े में लपेट लीजिए और अपने पास उस फूल को रखिए।
इस प्रकार कुछ दिनों तक अपने पास नागकेसर का फूल रखने से आपको असर देखने को मिलेगा। आपकी आमदनी से बचत होगी और आप साथ ही आपके खर्चों पर कंट्रोल भी होगा। अगर आप अपनी बातों को दूसरे लोगों के सामने स्पष्ट रूप से व्यक्त नहीं कर पाते हैं तो आज के दिन एक पान का पत्ता लेकर उस पर थोड़ा सा कत्था लगाएँ। अब उस पान के पत्ते को मोड़कर एक सफ़ेद रंग के कोरे कागज़ में लपेटकर हनुमान जी के मंदिर में चढ़ा दें। आज के दिन ऐसा करने से आप अपनी बातों को दूसरे लोगों के सामने स्पष्ट रूप से व्यक्त कर पाएंगे। अगर आप परिवार से जुड़ी किसी समस्या का हल जल्द से जल्द निकालना चाहते हैं तो आज के दिन स्नान आदि से निवृत्त होकर हनुमान जी को सिंदूर अर्पित करें। साथ ही उनके सामने चमेली के तेल का दीपक जलाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपकी पारिवारिक समस्या का हल जल्द से जल्द निकल आएगा। अगर आप जीवन में आर्थिक रूप से मिलने वाले लाभ में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए और पाठ करने के बाद हनुमान जी के आगे हाथ जोड़कर प्रणाम करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपको आर्थिक रूप से मिलने वाले लाभ में बहुत फायदा होगा। अगर भाई बहनों के साथ आपके रिश्ते में प्यार और लगाव कम हो गया है तो आज के दिन हनुमान जी को बूंदी का भोग लगाएं। साथ ही भगवान के सामने हाथ जोड़कर विनती करें। आज के दिन ऐसा करने से भाई बहनों के साथ आपके रिश्ते में प्यार और लगाव बना रहेगा। तो ये सारी चर्चा थी आज व्याघात योग, आश्लेषा नक्षत्र और श्रुति पंचमी के बारे में। साथ ही आज के दिन कौन से उपाय करके अपने जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकालने में सफल होंगे, हमने इसकी भी चर्चा की है। उम्मीद है कि आप भी इस चर्चा का पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना जरूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, आज आपको मनोरंजन करने के लिए मौके मिलेंगे जिससे आपका मन बहुत खुश होगा। बी, जीवन साथी आज आपकी हर बात को समझने की कोशिश करेंगे, साथ ही आपके किसी काम में मदद भी करेंगे। सी, आपके लिए आज का दिन खुशनुमा रहेगा, आपके रिश्तों में नयापन आएगा। डी, आपके अधूरे कार्य आज पूरे हो जाएंगे, साथ ही आपको आगे बढ़ने की कोई नई किरण नजर आएगी।
ई, आपके लिए आज का दिन बहुत ही शानदार रहेगा। रुके हुए कार्यों को पूरा करने में सफलता मिलेगी। एफ, कोई जरूरी चीज आप कहीं रखकर भूल सकते हैं जिसे ढूंढने में थोड़ा समय लगेगा। जी, आपको आज कोई खुशखबरी मिलेगी जिससे परिवार के सभी लोग बड़े खुश होंगे। एच, पुरानी बातों के झंझट में पड़ने से बचना चाहिए जिससे आपका माइंड अच्छा बना रहे। आई, छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा करने से बचें, जितना हो सके अपने दिमाग को शांत रखने की कोशिश करें। जे, आज आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी, नए कार्यों में भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। के, आपके लिए आज का दिन बेहतरीन रहेगा, आपके सभी काम मन मुताबिक पूरे होंगे। एल, आज किसी से बात करते समय अपनी वाणी पर संयम रखना चाहिए जो आपके लिए अच्छा रहेगा। एम, आज बचपन के किसी मित्र से मुलाकात होगी, उसके साथ आप खूब सारी बातें करेंगे। एन, जो लोग मार्केटिंग से जुड़े हैं उनके लिए आज का दिन शानदार रहेगा। ओ, परिवार के सुख सौभाग्य में बढ़ोतरी होगी, सभी लोग एक दूसरे से प्रेम पूर्वक व्यवहार करेंगे। पी, आज आप दूर की सोच रखकर अपना काम करेंगे, आपको फायदा जरूर मिलेगा। क्यू, आज आप एनर्जी से भरपूर रहेंगे, आपकी मेहनत का परिणाम आपके फेवर में रहेगा। आर, आज आप अपने विरोधियों पर नजर रखेंगे, विरोधी पक्ष आज दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे। एस, थोड़े ज्यादा संवेदनशील हो सकते हैं, आज आपको ज्यादा भावुक होने से बचना चाहिए। टी, आपकी बनाई हुई कोई योजना पूरी होगी जिससे आप बहुत खुश होंगे। यू, आज किसी केस का फैसला आपके पक्ष में आएगा, परिवार में खुशी का माहौल बनेगा। वी, कार्यक्षेत्र में आपको बेहतरीन सफलता मिलेगी, साथ ही आपके रुके हुए काम भी पूरे होंगे। डब्ल्यू, आपके लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, शिक्षा के क्षेत्र में आपको उन्नति मिलेगी। एक्स, आपके मन में नए-नए विचार आ सकते हैं जो आपके लिए कारगर साबित होंगे। वाई, आज आप दफ्तर से जल्दी निकलने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप किसी काम की वजह से लेट हो सकते हैं। जेड, कारोबारियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, अचानक आपके कारोबार में बड़ा मुनाफा होगा। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं हनुमान जी के एक सिद्ध मंदिर के दर्शन। ये मंदिर है बिहार की राजधानी पटना में। पटना रेलवे स्टेशन के ठीक सामने बनावीर महावीर का ये मंदिर अति सिद्ध बताया जाता है। हर वर्ष लाखों यात्री इस मंदिर में दर्शन के लिए आते हैं। ये महावीर मंदिर उत्तर भारत में सबसे अधिक दर्शन किए, किए जाने के लिए दूसरे स्थान पर आता है। यहाँ स्थापित संकट मोचन की प्रतिमा भक्तों के दिल में विशेष स्थान रखती है। हर मंगलवार और शनिवार के अलावा हर त्योहार पर यहाँ प्रतिदिन हजारों लोग दर्शन कर अपने संकटों के निवारण की प्रार्थना करते हैं। तो आप भी घर बैठे कीजिए इस अद्भुत मंदिर के दर्शन।
और अब बात samudrik shatra की। samudrik shatra में आज हम बात करेंगे उन लोगों के बारे में जिनके चेहरे की चौड़ाई लंबाई की तुलना में थोड़ी अधिक होती है। samudrik shatra के अनुसार चेहरे की चौड़ाई अधिक होने से व्यक्ति शारीरिक रूप से भी थोड़ा बड़ा दिखलाई पड़ता है और उसके अंदर स्थूलता आ जाती है। इन लोगों की सबसे अच्छी बात यह है कि ये लोग कभी किसी चीज़ के लालच में नहीं पड़ते और अपना काम बहुत ईमानदारी से करते हैं। छल कपट से दूर दूर तक इनका कोई रिश्ता नहीं होता और अपने काम के लिए ये कभी किसी को तकलीफ भी नहीं देते हैं। ये हमेशा खुश रहते हैं और दूसरों को भी खुश रखते हैं। साथ ही ये लोग सौम्य स्वभाव और मीठा बोलने वाले होते हैं। samudrik shatra में ऐसी चर्चा जिनके चेहरे की चौड़ाई लंबाई की तुलना में थोड़ी अधिक होती है। और अब बात अवॉइड ऑफ द डे की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 11 June को ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है। पंचमी तिथि में बेल का सेवन करना निषिद्ध है, ये आपके रुतबे के लिए अच्छा नहीं होता। पंचमी तिथि आज शाम पाँच बजकर उनतीस मिनट तक रहेगी, उसके बाद षष्ठी तिथि लग जाएगी जो कि कल शाम सात बजकर सत्रह मिनट तक रहेगी। षष्ठी तिथि में नीम या नीम से बनी चीज़ों का इस्तेमाल निषिद्ध है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है पूर्व। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ द डे का। आज आंखों में सुरमा लगाएं, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. bhavishyavani में फ़िलहाल इतना ही। नमस्कार।